समाजवादी पार्टी में अखिलेश यादव के अलावा कोई मुख्यमंत्री बन सकता है?
पाँच साल पूरे हो चुके हैं, हमारे गांव में अभी भारतीय जनता पार्टी ने विकास के नाम पे एक ईंट नहीं लगवाई है। ये विकास कर कहाँ रहे हैं ये नहीं पता।
नेपोलियन बोनापार्ट ने कहा था कि झूठ जब तक बोलो जब तक उसे सच न मान लिया जाए। इनके पास कोई डेटा नहीं होता है, केवल फर्जी पे बोलते हैं।
वोट लेने के लिए हर पार्टी के मुखौटे तो खड़े कर देते, कुशवाहा समाज कहें, और राष्ट्रपति बनाते हैं कमल समाज को, लेकिन जब साउथ में जाते हैं, दक्षिण भारत में, तो मंदिर में नहीं घुसने देते। ये बीजेपी की नीति है।
मंडी परिषद जो है अकबरपुर की, जो भी किसान धान लेके जाता उसमें लगा दिया जाता कि पैंसठ परसेंट आएगा तो लेंगे, और वही धान ले अब मिलों में बारह सौ तेरह सौ रुपए में लिया जा रहा है। और अधिकारी यहाँ के सारे बिके हुए हैं, जिले का जितना भी अफसर बिका।
बैकडोर से आईएएस की और इनकी नियुक्तियों के लिए प्रावधान बना दिया गया है कि ये बैकडोर से ये अंदर करेंगे आईएएस और पीसीएस एग्जाम नहीं होंगे।
डोर सेंटर बुद्धनगर, गाजियाबाद, मेरठ, मुजफ्फरनगर, शामली, बदायूं, एटा, कासगंज, फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर नगर होते हुए अब Mahaul Garam Hai का जो काफिला है वो पहुंच चुका है उस धरती पर, उस पावन धरती पर जिसके नाम का जिक्र होता है मादरपुर के युद्ध के नाम पर। वो मादरपुर जो कि आज Kanpur Dehat के नाम से जाना जाता है। ये वही Kanpur Dehat है जिसका 1981 को इसको अलग किया गया था कानपुर से। एक कानपुर नगर बनाया गया तो एक बनाया गया Kanpur Dehat. अब दरअसल हम यहाँ आए हैं ये जानने के लिए कि यहाँ जो सियासी हवा है दरअसल वो क्या कुछ कह रही है, क्योंकि अब जो लड़ाई है, इस लड़ाई का जो क्लाइमेक्स है वो तो तब आएगा जब मतपेटियां खुलेंगी, लेकिन उससे पहले की जो रस्में हैं वो लगातार चालू है, लगातार शुरू है। तो ऐसे में सियासत में यहाँ क्या कुछ चल रहा है उसको जानने समझने की कोशिश करेंगे। उससे पहले हम बता दें आपको कि यहाँ पर रनिया विधानसभा की जो जनता है वो हमारे साथ मौजूद है। एक बार जोरदार तालियों के साथ कार्यक्रम का शुरुआत करेंगे। इसके साथ ही साथ हमारे साथ यहाँ पर मेहमान भी मौजूद हैं जिनसे आपका तारुफ कराते हैं, आपका परिचय कराते हैं। सबसे पहले हमारे साथ बीजेपी से रामजी मिश्र मौजूद हैं, जिलाध्यक्ष प्रतिनिधि हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में शामिल होने के। इसके साथ ही आशुतोष पांडे जी हैं, जिलाध्यक्ष हैं आप, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। इसके साथ ही हमारे साथ प्रमोद यादव जी हैं, आप जिलाध्यक्ष हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। के के सचान साहब हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और इसके साथ ही हमारे साथ आप नाम परिचय दीजिएगा।
शमीम कुरैशी, कांग्रेस।
ठीक है, शमीम कुरैशी साहब हैं, आप कांग्रेस से हैं। तो कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे, उससे पहले जोरदार तालियां हो जाएं। हमारे सामने जो सम्मानित नेतागण मौजूद हैं, सबसे पहले सवालों का जो सिलसिला है उसको शुरू करेंगे। सत्ता में बीजेपी है इसलिए शुरुआत बीजेपी के साथ ही होती है, अमूमन ऐसा ही है। लेकिन हमारे कार्यक्रम की जो परंपरा है उसको बनाए रखेंगे। यहाँ पर प्रवचन की बजाय मैं ज्यादा कहूंगा आपसे कि प्रवचन की बजाय वचन पर ज्यादा ध्यान देंगे कि हम नेता होते हुए जनता को ये वचन दें कि हमने जो काम किए उसको हम ईमानदारी के साथ बताएं कि हमने ये कुछ काम किए, और जो विपक्ष में है वो बताएं कि अगर हम सत्ता में आते हैं तो हम क्या कुछ काम करेंगे, वचन स्वरूप उसको बताइएगा। सबसे पहले आपसे शुरुआत करता हूं।
आप पिछले पांच साल जो कि लगभग लगभग आपके पूरे हो चुके हैं, ऐसे में क्या कुछ लेखा जोखा था जो आपकी डायरी थी, आपको लगता हो कि आपने ये ये काम किए, इसको लेकर आप फख्र महसूस कर रहे हैं, आपने इस विधानसभा के लिए वो कुछ काम किए, पांच पॉइंट में गिनाने की कोशिश कीजिएगा।
जब से Uttar Pradesh में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, माननीय योगी जी के नेतृत्व में, भारतीय जनता पार्टी ने एक जो विकास की पराकाष्ठा है उसको छूने का काम किया है। पूरे Uttar Pradesh के कम से कम छह शहरों में माननीय योगी जी के नेतृत्व में मेट्रो चलाने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। पूरे Uttar Pradesh को पांच एक्सप्रेस वे देने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। और सबसे ज्यादा जो Uttar Pradesh अराजकता, गुंडई और माफियाओं के लिए जाना जाता था, उस Uttar Pradesh को माफियाओं और गुंडों से मुक्त करने का, उनके सीने पर गोली मारने का और उनके अवैध कब्जों पर बुलडोजर चलाने का काम भी भारतीय जनता पार्टी।
दोनों बातों पर आऊंगा आपसे, लेकिन उससे पहले आपसे ये सवाल रहेगा कि लोगों से जब हमने बात की तो लोग कह रहे हैं कि दरअसल जाम की बड़ी समस्या है यहाँ पर। एक और चीज लोग बता रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि आधे अधूरे जो आपके काम है, जो निर्माण कार्य है, वो पड़े हुए हैं, जिसकी वजह से भी समस्या आ रही है। इस पर क्या कहेंगे?
ऐसा कोई काम आप बताइए जो आधा अधूरा पड़ा हो और जिसके कारण जाम लग रहा हो। कोई पर्टिकुलर है तो आप बताइए।
मतलब आपके हिसाब से सब कुछ हो चुका है, आपके हिसाब से सब कुछ हो चुका
देखिए, दुनिया में कोई चीज पूर्ण नहीं होती है। भारतीय जनता पार्टी सतत विकास में विश्वास करती है। रात दिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार लगी हुई है और प्रदेश को हमारी सरकार का पूरा प्रयास है कि उत्तम प्रदेश हम बनाने की दिशा में लगे हुए हैं। और जो
है। रनिया विधानसभा के लिए तीन चार पॉइंट बता दीजिएगा।
जो हमारा सबसे दूर का क्षेत्र था सिवली, हमने अकबरपुर से सिवली को दो लेन सड़क से जोड़ने का काम शुरू किया है। पहली बार सारे लोग यहाँ बैठे हुए हैं, आज तक कभी सिवली की सड़क गड्ढा मुक्त नहीं मिली होगी। हमारी सरकार ने दो लेन सड़क पास की है और बहुत जल्द सिवली के लोग आधे घंटे में अकबरपुर आने का काम करेंगे।
ठीक है, जो कार्यक्रम की संरचना है उसके स्वरूप बता देता हूं आपको कि एक एक कमेंट नेताओं से लेंगे, उसके बाद आप लोग बताइएगा कि कितना क्या कुछ सही कहा गया है। इसके साथ ही आपने एक बात और बोली जो जहन में मेरे ठहर गई, जिसको लेकर सवाल बनता है। आपने कहा कि सीने पर गोली मारने का काम किया है, ये कानून डिसाइड करता है कि आप लोग अब डिसाइड करने लगे हैं, सरकार डिसाइड करती है?
देखिए, सरकार डिसाइड नहीं करती है। जब प्रदेश में गुंडे और माफिया हैं जो आम जनता, भोली भाली जनता के सीने पे गोली मारने का काम कर रहे हैं, हमारे घर की बच्चियों के साथ गंदी हरकत करने का काम कर रहे हैं, उनके साथ निश्चित रूप से जब वो पुलिस पर हमला करने का काम करेंगे तो पुलिस की मजबूरी है उनके ऊपर गोली चलाना। और हमारी सरकार में पुलिस को, पुलिस किसी राजनीतिक दबाव में काम नहीं करती है। हमारी सरकार में पुलिस को पूरी छूट दी गई थी कि Uttar Pradesh को गुंडा और माफियों से मुक्त करना है।
ठीक है, इसी वजह से आपको नहीं लगता कि मनीष तिवारी वाला भी कांड हो जाता है, गोरखपुर वाला जो कांड है वो भी हो जाता है, निर्दोष लोग भी मारे जाने लगे हैं, उससे आपको नहीं लगता कि ज्यादा छूट के चक्कर में अब गोलियां कहीं भी चलने लगी हैं, होटलों से निकाल कर लोगों को मारा जा रहा है?
देखिए, जो भी इस तरह की घटना हुई होगी उस पर हमारी सरकार में उचित कार्रवाई हुई होगी और जो भी दोषी होगा उस पर कार्रवाई की होगी। आपको याद होगा समाजवादी पार्टी के समय में जालौन थाने, कोच थाने के अंदर समाजवादी पार्टी के तीन कार्यकर्ताओं को यशो के लड़के ने गोलियों से भून दिया था।
मुझे तो ये भी याद है, ठीक है, मुझे तो ये भी याद है कि जालौन में एक विधवा महिला की भूख की वजह से उनकी बेटियों के साथ उन्होंने आत्महत्या कर ली, ये भी आजकल की ही खबर है।
इस तरीके की वारदातें भी आप याद करिए।
आम आदमी पार्टी की बात करते हैं, आम आदमी पार्टी का जिक्र दरअसल जब करते हैं, शुरुआत करते हैं Uttar Pradesh के चुनावों में कहीं भी पहुंचकर, तो हम ये बात करते हैं कि आप शुरुआती फेज में हैं, आप इंट्रोडक्टरी फेज में हैं, जनता के सामने अपना परिचय दे रहे हैं, अपना परिचय करवा रहे हैं। तो सबसे पहले आप 20 सेकंड में परिचय दीजिएगा कि हम यहाँ आ चुके हैं और आप क्यों बेहतर हैं जो पहले यहाँ पर दिग्गज पार्टियां मौजूद हैं उनसे।
20 सेकंड की जहाँ तक बात है, Kanpur Dehat की हकीकत जान लीजिए। यहाँ पर मैंने आम आदमी पार्टी को स्थापित कर दिया है। जनता जो जुड़ी है वो दिल्ली की बातों को लेकर जुड़ी हुई है और हमने जो विकास की बातें करी हैं उसको लेकर जुड़ रही है। हमें परिचय देने की आवश्यकता नहीं है। संचार का युग है, लोग जागरूक हैं, युवा जागरूक हैं और उन्होंने आम आदमी पार्टी की विचारधारा स्वीकार की है और आज हमारा नौवां स्थापना दिवस भी है।
प्रतिभा शुक्ला जी जो है वो यहाँ से सिटिंग विधायक हैं और इससे पहले 2017 से पहले की बात करूं तो दो बार लगातार सपा जीती थी। नीरज सिंह पिछली दफा रनर अप रहे थे। ऐसे में समाजवादी पार्टी से मेरा एक सवाल है कि वो क्या समस्या आ गई थी जो जीत की जो कड़ी थी उस पर विराम लग गया और पिछली दफा आपको हार का सामना करना पड़ा?
पिछली सर जो सरकार थी, जो अभी वर्तमान में बनी है, ये बीजेपी की सरकार झूठे वादे बोल बोल कर जनता को भड़का कर और समाजवादी पार्टी के विकास कार्यों की अनदेखी करके जनता इनकी बातों में आ गई। आज भाजपा के लोग ये बता दें कि पाँच साल हो गए हैं, इन्होंने कौन सा बड़ा विकास किया है। अगर हम अपनी सरकार की पिछली बात बताएं, जहां हम बैठे हैं ये भी समाजवादी पार्टी की देन है। यहाँ जो अमूल डेयरी है ये भी समाजवादी पार्टी की देन है। एक हवाई पट्टी है वो भी समाजवादी पार्टी की देन, इसी विधानसभा की बात कर रहा हूँ। और मैथा जो तहसील बनी है वो भी समाजवादी की देन है। और अकबरपुर से रूरा तक ये चौड़ीकरण का काम ये भी समाजवादी पार्टी का देन, देन है। रसूलाबाद में सारी सड़कों का चौड़ीकरण करने का काम, विद्युत के केंद्रों का काम, उप और ये सामुदायिक मिलन केंद्र और चिकित्सा जो।
ये भी समाजवादी पार्टी का काम है। आपसे सवाल ये है कि उन्होंने एक सांस में 10 काम गिना दिए अपने कि हमने ये ये काम किए, एक सांस में 10 काम। उन्होंने कहा सब समाजवादी पार्टी ने किया था, तो आप क्या कर रहे थे?
आप रनिया से मैथा चले जाइए, आपने अगर तहसील बनाई होगी तो तहसील जाने के लिए रास्ता नहीं बनाया होगा। तहसील को चिकनी सड़क से जोड़ने का काम हमारी सरकार ने किया है। आप रायपुर से मूसानगर चले जाइए, फोर लेन की सड़क का काम हमारी सरकार ने शुरू किया है। आप अकबरपुर से सिवली जाइए, रूरा में जो ओवरब्रिज बन रहा है वो हमारी सरकार ने किया है।
मतलब आधा काम उन्होंने किया, फिर आप उसको पूर्ण करने का काम आपने किया।
देखिए, विषय ये नहीं है कि आधा काम किसने किया, पूरा किसने किया। आप विकास की तुलना कर लीजिए, पूरे Uttar Pradesh में पांच पांच एक्सप्रेसवे बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है।
पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का क्रेडिट तो वो लेकर जा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमने, हमारा है दरअसल ये, ये तो ये फीता काटने आए हैं बस।
भैया किसी ने कभी सपना देखा होगा कि हम इस तरह का बनाएंगे, तो उनको लग रहा है। अभी कल, कल टीवी में देख रहे थे, माननीय अखिलेश जी कह रहे थे कि जेवर एयरपोर्ट तो हमारा सपना था। अरे सपना था, लेकिन Uttar Pradesh सरकार में अखिलेश मंत्रिमंडल ने जेवर एयरपोर्ट को कैंसिल करने का प्रस्ताव पास करके केंद्र को भेजा था। ये हकीकत है। जब हम विकास की पराकाष्ठा को छू रहे हैं तो आज इन लोगों को लग रहा काश हम ये कर पाते, लेकिन वो नहीं कर पाओगे आप। विकास के लिए एक सोच होनी चाहिए।
ठीक है, विकास के लिए एक सोच होनी चाहिए, आपके पास दरअसल वो सोच नहीं है, बता रहे हैं।
माननीय से पूछ लीजिए, जिस विधानसभा में बैठे हैं, जो ये काम गिना रहे हैं, क्या समाजवादी पार्टी की देन है कि भारतीय जनता पार्टी की देन है? मैं पूछना चाहता हूं कि ये जनपद जहां बैठे हैं, ये भी समाजवादी पार्टी की देन है।
वो कह रहे हैं कि सड़क हमने बनाई तब तो यहां तक आप पहुंचे।
सड़क यहाँ कुछ था ही नहीं, इनके पास बातों के अलावा कुछ नहीं है।
बीजेपी के नेता लोग कहते हैं, आ रहा हूं सब पर आऊंगा, बीजेपी के नेता कहते हैं कि उनकी सरकार में दंगे नहीं हुए, दंगे शून्य रहे। और जब 2017 से पहले समाजवादी पार्टी की सरकार थी तब दंगे होते थे। मुजफ्फरनगर का जिक्र करते हैं, आगरा का करते हैं, तमाम जगहों का करते हैं, कानपुर का भी करते हैं। तो ऐसे में वो कह रहे हैं कि दंगे नहीं हुए उनकी सरकार में, आपकी सरकार में दंगे होते थे।
नहीं, यहाँ तो मंत्री लोग, उनके बच्चे किसानों के ऊपर गाड़ियां चढ़ाए दे रहे हैं, जिसमें मृत्यु हो गई जाने।
नहीं, नहीं, उस मुद्दे पर भी आएंगे, बिल्कुल उस मुद्दे पर आएंगे, लेकिन अभी इसकी बात कर लेते हैं। इन्होंने कहा कि 2017 से पहले दंगे होते थे लेकिन उसके बाद नहीं होते। अब
ऐसा नहीं है, मॉब तमाम लिंचिंग हुए इनके समय में, बहुत सारी लिंचिंग हुए पूरे यू
दंगे, दंगे की बात करते हैं, मुजफ्फरनगर दंगे की तरह नहीं।
कोई कोई दंगे दंगे पहले कभी नहीं हुए हैं या
नहीं, 2013 में मुजफ्फरनगर दंगा हुआ, कानपुर में दंगा हुआ।
जी।
मैं बता रहा हूँ, दंगे समाजवादी पार्टी में नहीं हुए, दंगे कराने वाले यही लोग थे।
जी ठीक है, ठीक है, तो आप, आप संभालने में, संभालने में नाकामयाब रहे।
जब यही लोग, मैं संभालने में नाकाम नहीं था, इनका काम झूठे और लोगों को फंसाना और बलगड़ाने का काम था।
ठीक है नेताजी, एक चीज स्पष्ट कर दीजिएगा, आपने कहा कि आपकी सरकार में दंगे ये करवाते थे, तो अगर दोबारा सरकार आती है आपकी तो फिर ये फिर से दंगे करवाएंगे?
दोबारा सरकार हमारी आएगी। जैसे अभी इन्होंने एक बात और बताई कि मेरी सरकार में ठोक दो, बट ठोकने का काम इन्होंने जरूर किया है। विकास के नाम पर कुछ नहीं, बुलडोजर चला दो, बुलडोजर इसलिए चला दो, हिंदू मुस्लिम को बांटने का काम ये लोग हमेशा करते।
आपके पार्टी के नेताओं पर बुलडोजर चलते हैं, उनकी प्रॉपर्टियों पर, इसलिए आप कह रहे हैं बुलडोजर से, इसलिए आप दुखी हैं।
मैं कभी भी इस पक्ष में हूं नहीं और समाजवादी पार्टी नहीं है। समाजवादी पार्टी सबकी पार्टी है, सबको लेकर चलती है, किसी एक जात।
जिसके घरों पर बुलडोजर चल रहे हैं उनकी भी पार्टी है।
हाँ नहीं, ये मैं कह रहा हूँ, जो अपराधी हो हम उसके लिए कभी समाजवादी पार्टी साथ नहीं देती है, लेकिन जो अपराधी नहीं है और उन्हें अपराधी बनाकर ये लोग करते हैं, हम उसका विरोध करते हैं।
ठीक है, जिनका अपराधी बनाने की कोशिश करते हैं उनका विरोध करते हैं।
कांग्रेस इस सब वक्त जोश में दिख रही है। इससे पहले कांग्रेस की बात नहीं होती थी, अगर छह महीने पहले का जिक्र करूं तो बात नहीं हो रही थी, लेकिन अब कांग्रेस जो है वो जोश में नजर आ रही है। प्रियंका गांधी जो है वो आगे आगे हर जगह कांग्रेस का झंडा लेकर घूम रही है, उसको बुलंद कर रही है। कांग्रेस पार्टी कार्यकर्ताओं में भी अब जोश नजर आ रहा है, लेकिन समस्या ये आ रही है कि राजनीतिक पंडित कह रहे हैं कि बहुत देर कर दी आते आते।
कांग्रेस ने Uttar Pradesh चुनाव के लिए देर नहीं की। सच्चाई यह है कि पिछले पांच साल में योगी जी के अगर सड़क पर कोई इश्यूज के लिए रहा है, ये Uttar Pradesh की जनता जानती है, भले ही हम कम तादाद में हों, लेकिन जनता के हर एक इश्यूज पर हमारे नेताओं ने संघर्ष किया है। आज वो इश्यूज आम जनमानस में इतनी तेजी के साथ व्याप्त हो गए हैं, लोग ये कहने लगे हैं कि बत्तीस साल में आज कांग्रेस को हमें फिर से देखना चाहिए। इसलिए अब लोग ये कहने लगे हैं कि कांग्रेस ने देर कर दी। मेरी अपनी निगाह में, कांग्रेस की निगाह में देर नहीं हुई है, सही समय पर सही निर्णय हुआ है और हम तेजी के साथ आगे बढ़।
ठीक है, आप तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन लोग ये भी कानाफूसी कर रहे हैं कि समाजवादी पार्टी दरअसल आपके लिए दरवाजे नहीं खोल रही है।
समाजवादी पार्टी से यदि मुझे समझौता करना होता तो मैं बहुत पहले ही समझौता कर चुका होता। कांग्रेस
आप क्या, वो कह रहे हैं कि वो नहीं कर रहे हैं, आप तो चाह रहे हैं। आप लोग कह रहे हैं कि आपके पास खोने के लिए कुछ है नहीं।
नहीं, कांग्रेस नहीं चाहिए। मेरा नेतृत्व पिछले छह महीने से लगातार ये बोल रहा है कि हम अपने अपनी दम पर चुनाव लड़ेंगे, अकेले चुनाव लड़ेंगे, हम सरकार का निर्माण करेंगे। ये तो हम छह महीने से कह रहे हैं। तो हम
आप कह रहे हैं वो अच्छी चीज है, लेकिन समस्या ये आ रही है कि गली, नुक्कड़, कूचे, कस्बों में सपा के, बीजेपी के पार्टी कार्यालय हैं, आपके नहीं हैं, ताला पड़ चुका है वहां पर, लोग ही कह रहे हैं।
सच्चाई ये है, आज Uttar Pradesh में जो विकास का पथ बत्तीस साल पहले मैं छोड़ के गया था, जिस आप Kanpur Dehat की बात कर रहे हैं, मैं इसकी बात कर रहा हूं। आज जनता मुझे क्यों लाइक कर रही है, मैं उस सब्जेक्ट पर आना चाहता हूं। आज Kanpur Dehat में जो भी दिखलाई दे रहा है, ये
जो तीन दशक पहले, तीन आपके कहने का मतलब है कि तीन दशक पहले, तीन दशक पहले जो आपने विकास कार्य छोड़े थे,
आज तक, आज तक जो मैंने चालू किए थे, आज Kanpur Dehat उससे आगे बढ़ा। दूसरी चीज जो सबसे बड़ी चीज है, आज Uttar Pradesh में तेईस करोड़ लोगों में पंद्रह करोड़ लोग ऐसे हो चुके हैं जो आश्रित पर जीवन जी रहे हैं, गरीबी रेखा के नीचे आ गए हैं। क्या इसी को विकास कहते हैं? अगर इसको विकास कहते हैं, लोग नहीं मान रहे हैं, इसीलिए मेरे साथ जुड़ रहे हैं।
जनता में से कोई भी कुछ कहना चाहेगा, कोई किसी का कोई सवाल हो तो फिर जो भी कोई भी सवाल करना चाहेगा उस वक्त उंगली करके खड़ी कर सकता है, अपना बात रख सकता है। बिल्कुल
देखिए, जब हम विकास की बातें करते हैं तो सड़क की बातें आप पूछते हैं, कोई एयरपोर्ट की बात करता है, कोई बिल्डिंग की बात करता है। जनता के विकास की बात को, को, कोई क्यों नहीं करता है? आवास के लिए पात्र भटकते हैं, अपात्र को आवास मिलता है, पेंशन नहीं मिल रही है, गरीबी रेखा के नीचे वाले भटक रहे हैं। तो गरीबों की बिजली, पानी, स्वास्थ्य, सेहत, सुरक्षा की बातें क्यों नहीं होती हैं? भारतीय जनता पार्टी इस बात का जवाब दे और जनता को कन्विंस करे कि किस तरीके से वो छलावा कर रही है। इनकी आयुष्मान योजना फ्लॉप है, इनकी उज्ज्वला योजना फ्लॉप है। अभी मैं आपको एक गांव बताता हूं, किशनपुर भोगनीपुर विधानसभा में पिछले डेढ़ दो वर्षों से सांसद निधि से लल्ली के घर से लेकर राम जानकी मंदिर तक का रोड पास है, अभी तक उस गांव में कोई विकास नहीं हुआ।
अपराध को लेकर आप घेरने की कोशिश कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी क्यों शांत है, तमाम जो चीजें नजर आ रही हैं, जनता त्राही त्राही कर रही है, त्रस्त है, जमीनी मुद्दा महंगाई है, बेरोजगारी है, इन पर क्यों नहीं बात हो रही, सुरक्षा को लेकर भी लोग आशंकित हो रहे हैं, जबकि आप बार बार जो अपना ढोल बजाते हैं उसमें कहते हैं कि हमने क्राइम को कम करने का काम किया है, लेकिन लोग तो कह रहे हैं कि अपराध आपकी सरकार में बढ़ गया है।
आज Uttar Pradesh के किसी भी क्षेत्र में आप चले जाइए, आपको गुंडा, माफिया, चोर, बदमाश Uttar Pradesh को छोड़कर जा चुके हैं या तो जेलों में।
फिर भी कोतवालियां भरी हुई हैं, एफआईआर लिखी जा रही है, आप कैसी बातें कर रहे हैं, सब कहाँ छोड़कर चले जाएंगे?
देखिए, जब कोतवाली बनी है तो मुकदमा लिखा जाएगा।
ठीक है, मतलब अपराध होता रहेगा, मतलब कोतवाली बनी है, मुकदमे लिखने हैं, इसलिए अपराध होता रहेगा।
देखिए,
मतलब ये है, ये है निर्माण अगर हुआ है तो उसका जरूरी इस्तेमाल भी होना चाहिए।
उन माफियाओं की जगह पुलिस वालों ने ले ली है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, नहीं बात जवाब दे, ठीक
आप क्या चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं पिछली सरकारों की तरह किया जाए, पुलिस से कह दिया जाए मुकदमे मत लिखना? आप क्या इस तरह की चीजों को कानून व्यवस्था कहते हैं कि इलाहाबाद की सड़क पे राजू पाल को गोली मारी जाती है और उसके बाद पुलिस की संरक्षण में अस्पताल के अंदर जाकर दोबारा फिर हत्या कर दी जाती है अशरफ द्वारा?
है, ये तो ठीक है। अभी वो लखीमपुर खीरी छेड़ देंगे कि आपकी सरकार में तो आपकी सरकार में गाड़ी भी चढ़ाई जाती है,
कर रहे हैं।
आते हैं।
आपकी सरकार में वो कह रहे हैं कि गाड़ी भी चढ़ाई जाती है किसानों पर।
देखिए, हमारी सरकार ने किसानों के हित में जितना ज्यादा से ज्यादा काम हो सकता था।
ये कौन सा हित है, गाड़ी चढ़ाना कौन सा हित हो जाता है?
देखिए, एक्सीडेंट किसी से हो सकता है, किसी से हो सकता है, तो गाड़ी चलाने की संज्ञा नहीं दे सकते हैं।
किसी से भी हो सकता है, किसी से भी हो सकता है,
एक्सीडेंट सड़क पे गाड़ी चल रही है किसी से, और उसके बाद चार बीजेपी के कार्यकर्ताओं की वहां हत्या कर दी जाती है।
तो हत्या भी हो सकती है, आप ये भी बोल दीजिए।
देखिए, आप भीड़, आप कहीं भी भीड़ लगा लेंगे, कोई गाड़ी बहक गई है,
मतलब अगर Uttar Pradesh में कहीं भी भीड़ है, Uttar Pradesh में अगर कहीं भी भीड़ है तो गाड़ी आ सकती है और गाड़ी चढ़ सकती है, यही कहा आपने?
नहीं नहीं नहीं, आप आप बातों को गलत तरीके से कर रहे हैं, आप बात को बिल्कुल गलत दिशा में ले जाने का प्रयास कर रहे हैं।
नहीं, मैंने तो आपके जो आपने शब्द बोले वही मैंने बताए, वही शब्द बताए हैं।
एक चीज आप समझ लीजिए, वहां पर पूरी तरीके से हमारी सरकार जो भी उचित कानूनी कार्रवाई है कर रही है। जो लोग दोषी हैं वो लोग जेल में हैं, और जो भी व्यक्ति हो जो भीड़ का व्यक्ति हो जिसने हत्या की होगी, चाहे वो गाड़ी चलाने वाला व्यक्ति हो, जो भी हत्या का दोषी व्यक्ति है उसको पूरी सजा मिलेगी और हमारे कानून के राज्य में कोई बच नहीं पाएगा। ये Uttar Pradesh में कानून का राज है।
ठीक है, लोग कह रहे हैं कि मंत्री जी अजय मिश्रा टेनी को आप बर्खास्त करिए उनको।
मंत्री थे क्या गाड़ी में?
मंत्री नहीं थे लेकिन उनका बेटा तो था, उनका बेटा गिरफ्तार है।
जो लोग कह रहे हैं वो
ठीक है, एक एक चीज समझाइए, एक चीज समझाइए, उनका एक बिल्कुल आप पर आ रहा हूं, एक बात बताइए, उनका बेटा तो गिरफ्तार हुआ है ना, उनका बेटा गिरफ्तार हुआ है तो जांच प्रभावित हो सकती है।
नहीं नहीं, देखिए जांच, जांच Uttar Pradesh पुलिस कर रही है और Uttar Pradesh सरकार में और Uttar Pradesh
देखिए, तो आपके घर में अगर कोई जांच करने आएगा तो पहले वो ठोक सलाम करेगा आपको।
माननीय मिश्रा जी कह रहे हैं इनके राज्य में राम राज्य है, दिन दहाड़े बच्चियों का बलात्कार हो रहा है, आम हत्याएं हो रही हैं और इन्हीं के जमाने में इन्हीं का मंत्री थाने में मारा गया और इनकी ही सरकार थी, इनका राम राज्य चलता है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल मैं आप पर आऊं, बिल्कुल आप पर, बिल्कुल आप पर आ रहा हूं, बिल्कुल आप पर आ रहा हूं, क्योंकि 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 नेताजी आपने
किसान के नाम पर कुछ नहीं किया, सिर्फ इन्होंने जो हमारी योजनाएं थी उन्हीं का नाम बदलकर ये योजनाएं चलाने की कोशिश।
क्योंकि नेताजी आपने रामराज का जिक्र कर दिया,
हमने हमने जो है किसानों का फ्री पानी दिया था नहर और गंगा, इन्होंने कुछ किया नहीं किया। हमने किसानों के लिए खाद की कोई समस्या नहीं आने दी। आज किसान परेशान है, अपने खेत नहीं बो पा रहा है।
ठीक, आप सारी समस्याओं को मिटाएंगे क्योंकि नेताजी आपने रामराज का जिक्र कर दिया, मैं वहां जाना नहीं चाहता था, लेकिन जब आप रामराज का जिक्र करते हैं तो वो कहते हैं कि आपकी सरकार में तो राम भक्तों पर राम भक्तों पर गोलियां चलवाई जाती थी,
नहीं, मैं कानून को रखने के लिए हमारे नेता ने कानून को देखते हुए जो नहीं, राम भक्तों पर नहीं, अपराधियों पर हो सकता है, अपराधी नहीं, राम भक्त जो अनुशासनहीनता की है उसको रोकने के लिए हमारे नेता ने जो कर सकते थे वो किया है, जो उनका फर्ज था मुख्यमंत्री रहते हुए करना चाहिए था।
राम भक्तों पर गोलियां चलवाई, राम भक्त अपराधी थे।
या ऐसा नहीं
ठीक, आप ये कह रहे हैं कि उदंडता को रोकने के लिए राम भक्तों पर गोलियां चलवानी पड़ी।
राम भक्त कहाँ हुए? राम भक्त वो होते हैं जो राम के लिए शांति से प्रदर्शन करते हैं। ये मतलब नहीं है कि आम जनमानस में समुदाय में एक दो तनाव पैदा कर दें, ऐसा हम नहीं प्रतीत।
ठीक है, ठीक है, जनता में से कोई कुछ कहना चाहता हो, ठीक है, बात रखिएगा। हाँ बताइए, नाम बताइएगा।
एक मिनट के लिए बात करना चाहूंगा। मैं विक्रम सिंह और पमपम यादव। मैं अभी अभी आपने हमसे सवाल पूछा था कि वो उपद्रवियों पर गोली चलाई गई। अगर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना होता है तो गोली चलाना आवश्यक है। दूसरी बात, हम दूसरी घटना हरियाणा से लेंगे। वहाँ जाटों के आंदोलन में सरेआम लोगों की इज्जत लूटी गई, लोगों को गाड़ियों से बाहर निकाल करके उनको खेतों पर ले जाया गया। कहीं कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं था। इतना जाट आंदोलन में इतने नरसंहार हुआ था कि हद से ज्यादा हुआ था, उस पर कोई नहीं, उस पर कोई नहीं था। लॉ एंड ऑर्डर होता इसीलिए, राजा इसीलिए होता है कि अपनी प्रजा का रक्षा करे, प्रजा की आंखों में आंसू ना आने दे।
ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना आपका काम है और राजा वही है जो प्रजा की आंखों में आंसू ना आना दे, ऐसा कहना है।
सबसे पहले मैं माननीय समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष जी ने जो बात कही, समाजवादी पार्टी की हमेशा ये दृष्टि रही है कि जो राम की पूजा करेगा वो अपराधी है।
इसी मानसिकता से समाजवादी पार्टी की सरकार काम करती है।
ये आपने कैसे, किस किस
उन्होंने कहा ना कि राम भक्तों पे नहीं अपराधियों पे गोलियां चलवाई गई। ये देखिए अभी उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में कहा कि राम भक्तों पे नहीं अपराधियों पे गोलियां चलाई गई। जो लोग राम के भक्त हैं, निहत्थे राम भक्तों पर गोलियां चलवाने को आप कहते हैं अपराधियों पर। दूसरी चीज।
आप क्या कह रहे हैं, आप क्या कह रहे हैं, एक मिनट में आ रहा हूं, आप क्या कह रहे हैं?
राम के राम राज्य से लोगों की भूख मिट जाएगी, मंदिर बनने से भूख मिट जाएगी। इतनी महंगाई लाद दी है, इतनी बेरोजगारी लाद दी है, थाना बिक रहे हैं, तहसील बिक रहे हैं, इतना भ्रष्टाचार लाद दिया।
एक चीज समझिए, एक चीज समझिए, एक चीज समझिए, हर चीज, हर चीज मुद्दा है, हर चीज मुद्दा है।
आप दो सौ रुपए नहीं, कड़ुआ तेल दो सौ रुपए बिकता
राम मंदिर भी मुद्दा है, एक्सप्रेस वे बन रहा है वो भी मुद्दा है, महंगाई भी मुद्दा है, हर चीज मुद्दा है।
नहीं, नहीं, दो सौ रुपए कड़ुआ नहीं, किसी भी चौहत्तर साल आजाद, चौहत्तर साल आजादी के बाद में अगर दो सौ रुपए, दो सौ पैंसठ रुपए कड़ुआ तेल किसी ने बेचा हो तो बता दीजिए।
एक व्यक्ति ने अगर अपने पूरे जीवन संघर्ष किया है राम मंदिर के लिए तो वो भी मुद्दा है।
भारतीय जनता पार्टी दो सौ पैंसठ रुपए कड़ुआ तेल बेच।
सब पर आऊंगा, सब मुद्दों पर आऊंगा, थोड़ा सा धैर्य रखिए, हर मुद्दे पर आएंगे, कार्यक्रम को आगे बढ़ने दीजिए।
इतना भ्रष्टाचार सुनिए तो, थाने में बिना पैसा लिए, बिना पैसा लिए किसी की बात नहीं सुनी जाती है।
हाँ हाँ, रुकिए रुकिए प्रभु, प्रभु रुकिए रुकिए रुकिए, हर मुद्दे पर आएंगे, हर मुद्दे पर आएंगे समय के साथ। हाँ ठीक है, ठीक है,
पूरा देश बेचे ले रहे हैं ये लोग।
इस माहौल माहौल
काफी काफी नाराज हैं आपसे। हाँ बताइए।
इस Mahaul Garam Hai, गरम है में सबसे पहले मैं गरीबों, शोषितों, दलितों के मसीहा माननीय अखिलेश यादव जी को नमन करता हूं। और उसके बाद जो आज विकास की गंगा आप देख रहे हैं, इस गंगा को सारी गंगा बहाने का काम समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने किया है। इस सरकार ने अगर भारतीय जनता पार्टी ने किया है तो सिर्फ नाम बदल के उन परियोजनाओं को नाम बदलना, इस देश को बेचने का काम अगर किसी ने किया है तो ये भारतीय जनता पार्टी।
अखिलेश यादव के काम पर अपना नाम किया है, इस पर जवाब लेंगे, लेकिन उससे पहले आप क्या कहना चाह रहे हैं?
मैं ये बताना चाह रहा हूं कि अगर आप युवाओं की बात करें ना, कोई पार्टी बोलने को तैयार नहीं है युवाओं के ऊपर सिवाय आम आदमी पार्टी को लेकर के। युवा भटक रहा है। भारतीय जनता पार्टी युवाओं के लिए क्या रोड मैप लेकर आई है, इस पर क्यों नहीं बोलती है? दूसरी बात, मेरे पास सैकड़ों, सैक, कम से कम सौ फोन तो मैं आपको बता सकता हूं जो ऑन रिकॉर्ड हैं। जो प्रताड़ित हो रहा है उसी को पुलिस उठा कर ले जा रही है और जो प्रताड़ित करता है उसकी बात पुलिस सुनती है।
ठीक है, एक एक चीज
कहीं सीओ से बात करना पड़ता है, कहीं थानेदार से बात करना पड़ता है। दूसरी बात, एक बात और, आप किसी भी दल को ये पूछिए कि आप लोग जनता के बीच में जाकर उनकी समस्याओं को क्यों नहीं उठाते हैं, मैक्रो लेवल पर बातें क्यों होती हैं?
समाजवाद आप उठाते हैं,
हम लोग उठाते हैं। मैं अभी बता सकता हूं, डेढ़ सौ लोगों को लेकर मैं सीडीओ के पास आया था और उनसे कहा था कि ये वाकई में आवास के हकदार हैं, ये पन्नियों के नीचे रह रहे हैं, लेकिन तीस हजार, बीस हजार रुपए लेकर सेक्रेटरी और प्रधान आवास बांट रहा है। अगर इन, इनको आवास नहीं मिलेगा, इनको हक नहीं मिलेगा, तो फिर आप यहां पर क्या कर रहे हैं?
ठीक है, अगर आला कमान सपा के साथ अलायंस कर लेता है तो आप इनके साथ मिलकर काम करेंगे?
देखिए, वो अलग बात है। हम यहां पर नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, हम तो काम करने के लिए हैं।
नहीं, अगर स्थिति बनती है तो कोई समस्या नहीं है।
हम काम करेंगे, जनता के मुद्दे उठाएंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं, हम तो जमीनी आदमी हैं।
ठीक है, आम आदमी पार्टी, ओपी राजभर, समाजवादी पार्टी, अब आरएलडी का भी अलायंस की ऐसी बातचीत चल रही है कि समाजवादी पार्टी से हो सकता है, डर लग रहा है?
भारतीय जनता पार्टी जिसके साथ लोकतंत्र में जनता है वो कभी डरती नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के साथ जनता है। इसी प्रकार का एक प्रयोग माननीय अखिलेश जी लोकसभा चुनाव में बहन मायावती जी के साथ गठबंधन करके कर चुके हैं। वो बड़ी बड़ी बातें हुई थी। Uttar Pradesh की जनता ने इकहत्तर की जगह तिहत्तर लोकसभा सदस्य भारतीय जनता पार्टी को देने का काम किया है। इनके सारे गठबंधन धराशायी होंगे।
उसी सोच के साथ दोबारा चुनाव में आ रहे हैं कि जीत तो हम जाते ही है।
उसी सोच के साथ नहीं, Uttar Pradesh की तेईस करोड़ जनता के समर्थन के साथ चुनाव में जा रहे हैं। जो 325 सीटें हैं, 350 सीटें लाने का काम भारतीय जनता पार्टी करेगी। हमारी सरकार ने किसानों को किसान सम्मान निधि देने का काम किया है। जो आवास विहीन लोग हैं उनको प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास देने का काम किया है।
कृषि कानून भी वापस लिया आपने, कृषि कानून भी वापस लिया।
देखिए, ये हमारे प्रधानमंत्री जी का बड़प्पन है। उनको लगा कि लोकतंत्र में
ये बड़प्पन है प्रधानमंत्री जी का कि जब चाहा तब कानून थोप दिए और जब चाहा वापस ले लिया। हाँ ठीक है, बताइए।
देखिए, लोकतंत्र में, लोकतंत्र में अगर प्रधानमंत्री जी को लगा कि देश की कुछ जनता हमारी बातों से सहमत, हम उसको नहीं समझा पा रहे हैं, तो उन्होंने पूरी विनम्रता के साथ कृषि कानून।
नेताजी समझाते समझाते सैकड़ों किसानों की मौत हो गई, समझाते समझाते सैकड़ों घर बर्बाद हो गए, समझाते समझाते किसानों की ये दुर्दशा हो गई, समझाते समझाते किसान सर्दी में, गर्मी में, बारिश में, ठंड में वहां पड़ा रहा, आप समझाते रह गए।
आप जवाब तो सुनिए। देखिए, अगर हम देश की कुछ जनता को नहीं समझा पाए तो हमने माफी भी मांगी और कानून वापस लेने का भी काम किया। लेकिन क्या समाजवादी पार्टी ने राम भक्तों पर गोली चलाने के लिए कभी माफी मांगी? बहन मायावती के साथ जो अतिथि गृह में हुआ उसके लिए कभी मांगी माफी? कांग्रेस ने जो चार हजार सिखों के दिन दहाड़े हत्या माफी मांगी?
ठीक है, मतलब आप जो कह रहे हैं, एक सेकंड, ठीक है, आप जो आप कह रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि कृषि कानूनों को हमने वापस लिया और इसके लिए माफी भी मांगी कि हम आपको समझाने में असफल रहे, ठीक है, तो आप मतलब, आप मतलब, ठीक है, आप मतलब, आप मतलब जिम्मेदारी लेते हैं कि जितने किसानों की मौत हुई वो आपकी वजह से हुई, जिम्मेदारी लेते हैं आप?
अगर हम जनता को नहीं समझा पाए, प्रधानमंत्री जी ने पूरी विनम्रता के साथ, आंदोलन में किसी किसान की मौत नहीं हुई ना आज तक हमारी सरकार ने एक भी आंदोलन
आंदोलन में कोई किसान भी नहीं दिखा होगा आपको।
नहीं नहीं, हमारी सरकार ने किसी भी आंदोलन में किसी भी किसान भाई को कोई परेशान करने का काम नहीं।
जैसे ऑक्सीजन से, जैसे ऑक्सीजन की कमी से किसी की मौत नहीं हुई, वैसे आंदोलन में भी किसी की मौत नहीं हुई, मौत होती ही नहीं है। हम लोगों के पास जो खबरें आती हैं, जनता के बीच जो खबरें जाती हैं, सब झूठी हैं, बस आप सच्चे हैं।
देखिए, आप पूरी दुनिया में देख लीजिए, अगर कोविड से सबसे कम मौतों का प्रतिशत और आंकड़ा है तो हमारे देश का है। माननीय मोदी जी के नेतृत्व में हमारा देश।
माननीय मोदी जी के, ठीक है, ठीक है, ठीक है, माननीय मोदी जी के नेतृत्व में कोरोना यहाँ असर नहीं दिखा पाया अपना।
बात तो आप जवाब पूरा सुनेंगे तभी तो मैं बोल पाऊंगा। माननीय मोदी जी के नेतृत्व में पूरा देश कोरोना के खिलाफ एक मजबूत लड़ाई लड़ा। माननीय योगी जी के नेतृत्व में पूरा प्रदेश कोरोना के खिलाफ लड़ाई लड़ा आज यही कारण है कि पूरी दुनिया में हिंदुस्तान सर उठा ऊपर उठा करके खड़ा है कि पूरी दुनिया में सबसे कम अगर कहीं मौतें हुई होंगी तो भारत देश में हुई होंगी। देखिए, कोविड एक महामारी थी, उससे लड़ी,
व्यवस्थाएं धड़ाम हुई, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं धड़ाम हुई, सब बढ़िया बढ़िया मिलता रहा।
व्यवस्था धड़ाम नहीं हुई। देखिए, जब इतनी बड़ी महामारी आती है तो हमारी सरकार रात दिन, हमारे मुख्यमंत्री जी एक एक जिले में, एक एक अस्पताल में गए और जनता के बीच में जाकर काम करने का और जन
एक बात मैं बोलना चाहूंगा,
अरे महाराज, जनता तो दरवाजों पर दम तोड़ती रह गई ऑक्सीजन की कमी की वजह से। ये तस्वीरें भी हैं, ये तस्वीरें भी हैं कि जनता दरवाजों पर अस्पतालों के दम तोड़ गई।
भारतीय जनता पार्टी
देखिए, हमारी सरकार ने, माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक एक गांव में, एक एक जिले में अस्पतालों में जाने का काम किया है।
ठीक है, एक एक अस्पताल ठीक है आपका, ठीक है,
Bharatiya Janata party Hobbesian concept of state को फॉलो कर रही है। थॉमस हॉब्स ने कहा था कि जैसे लेवायथन होता है उसी तरीके से राजा होता है। राजा जो करता है प्रजा के हित में करता है और प्रजा को यह अधिकार नहीं है कि उसका विरोध करे, उसे चाहे भुखमरी के कगार पर डाल दे। इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी उसी कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रही है। मोदी जी जो कर रहे हैं सब जनता के हित में, जनता मर जाए तो भी उसको स्वीकार करे, मोदी जी कर रहे हैं, वो कुछ भी कहे, लेकिन जो हकीकत है वो ये है कि हमने Delhi board of secondary education बनाया, हमने वहां पर वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए बढ़ाया।
नेशनल है।
मनीष सिसोदिया जी ने अभी एंटरप्रेन्योरशिप के लिए प्रोग्राम लॉन्च किया। हम नौकरी देने वाले पैदा कर रहे हैं, हम देश की इकोनॉमी को बढ़ाने की बात कर रहे हैं, हम देश के युवाओं को पैदल करने की बात नहीं कर रहे हैं। 18 से 25 साल का नवयुवक
जब ये कोरोना पर बोल रहे थे, जब कोरोना पर बोल रहे थे तब आप काउंटर नहीं कर रहे थे।
नहीं, मैं करना चाह रहा था। कोरोना की जहां तक बात है, ये कहना कि हमने हमारे यहाँ बहुत कम मौतें हुई हैं, मौतें आप पॉजिटिव सोच रहे हैं, मौत एक हो चाहे सौ हो, मौत मौत होती है।
आपके यहाँ भी दिल्ली में हुई है,
दिल्ली में हुई है, हम लोगों ने
दरवाजों पर व्यवस्था धड़ाम थी, सब जगह यही हाल था, पूरे दिल्ली में त्राही त्राही मची थी।
नहीं, जब जब जबरदस्त जानबूझ करके ऑक्सीजन की शॉर्टेज कर देंगे और फिर हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने जब फटकार लगाई, हमको ऑक्सीजन मिली।
अच्छा, एक बड़ी समस्या है दिल्ली सरकार के साथ, दिल्ली सरकार के साथ एक बड़ी समस्या है, इस पर आप जवाब दीजिएगा, नाराज ना होइएगा, जवाब दीजिएगा। जब ऑक्सीजन की बात आई तो आपने कहा कि हरियाणा वाले नहीं लाने दे रहे, Uttar Pradesh वाले नहीं लाने दे रहे, केंद्र सरकार हमें नहीं दे रही। अब जब पॉल्यूशन की बात आती है तो अब आप कहते हैं कि हरियाणा में पराली जलाई जा रही है, इस वजह से यहाँ हो रहा है। यमुना में जो स्मॉग बढ़ता दिखा उसको भी लेकर आपने इल्जाम लगा दिया कि ये Uttar Pradesh हरियाणा, जो भी चीज होती है Uttar Pradesh हरियाणा। इसके बाद जब आपसे सवाल होता है कि ये समस्या क्यों है, ये तो भैया एमसीडी के पास है। आपसे पूछते हैं भैया ये क्यों हुआ, ये तो केंद्र के पास है।
जो हकीकत जो नहीं, जो हकीकत में स्थिति होगी हम वही तो बताएंगे।
आप केवल आरोप लगाना जानते हैं।
एमसीडी के इलाके में हमारा कोई दखलंदाजी का दायरा नहीं है और वहां पर अगर पानी की शॉर्टेज होगी हम यही तो कहेंगे कि हमको कह दे दीजिए आप।
आप कहाँ रहते हैं? आप पंजाब में रहते हैं, गोवा में रहते हैं, हर जगह चुनावी प्रक्रिया में रहते हैं आपके नेता।
हमारे नेता अभी पंजाब में देख लीजिए, पंजाब की स्थिति देखिए, हम मजबूती से काम कर रहे हैं। अब पानी की जो बात है, पानी की जो बात है वो बहता हुआ पानी है, कोई ठहरा हुआ पानी नहीं है।
ये नीरज सिंह गौड़ हैं, 2017 में यही रनर अप थे और दूसरे नंबर पर आप रहे थे।
इको पार्क ले लें जी,
इसके साथ ही एक और चीज है कि अब आप आ ही गए हैं, आप सामने हैं हमारे, तो बता दीजिए खुलकर कि 2017 में क्या समस्या आ गई थी जिसकी वजह से आप दूसरे नंबर पर रहे, और इसके अलावा आप क्या कुछ सोच रहे हैं आगे के लिए, आपके पास प्लान क्या है मन में?
बताता हूँ। 2017 में इन्होंने एक तो बहकाने का काम किया, कुशवाहा समाज के नेता को उतार कर केशव प्रसाद मौर्य को प्रोडक्ट कर दिया कि मुख्यमंत्री बनाएंगे, पाल समाज के नेता को उतार कर बता दिया मुख्यमंत्री बताएंगे। जातिगत इन्होंने बंटवारा करके हम सब लोगों को गुमराह करके इस वजह से यहाँ समाजवादी पार्टी का जीता हुआ चुनाव हम लोग हारे। आने वाले समय में जो अखिलेश जी ने कम से कम साढ़े चार सौ पचास लोहिया गांव और कम से कम सौ पचास जडेश्वर मिश्र गांव और समाजवादी पेंशन, कितनी जन कल्याणकारी योजनाएं थी सब समाजवादी पार्टी के then में हुई है। यूको इको पार्क ले लीजिए, रूरा का चौड़ीकरण ले लीजिए। हम एक, एक ही सवाल करना चाहते हैं मिश्रा जी से, जिन्होंने रूरा के रेलवे पुल की बात कह दी, उस पुल का प्रस्ताव आप भी जानते हैं साल दो साल लगते हैं, तब समाजवादी पार्टी गवर्नमेंट थी, वर्तमान में ले रामस्वरूप सिंह गौर साहब ने आदरणीय अखिलेश यादव जी से अनुरोध करके एक प्रस्ताव बनाया गया, केंद्र सरकार को मंजूरी ली गई, जिसमें दोनों प्रदेश और गवर्नमेंट सरकार ने संस्तुति की और प्रस्ताव पास किया गया, जिसके तहत आज वो निर्माण कार्य हो रहा। मैं पूछना चाहता हूं अकबरपुर रनिया में एक भी काम जनहितैषी और सामाजिक और, और कोई भी ऐतिहासिक काम बता दें जिससे यहाँ के एमएलए और समाजवादी पार्टी का नाम भी लिया जा सके।
जिलाध्यक्ष साहब एक सवाल करना, आप थोड़ी रुकिए, जिलाध्यक्ष साहब एक सवाल करना है। आपने कहा कि जो काम हमने शुरू किए थे, हमारी सरकार चली गई, लेकिन उन कामों को उनको पूरा कराना चाहिए था, उन्होंने नहीं कराया, ये गलत किया उन्होंने। लेकिन पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के लिए वो यही कहते हैं कि शुरू आपने किया होगा, सोचा आपने होगा, पूरा उन्होंने करवाया, तो शाबाशी दीजिए उन्हें, शाबाशी दीजिए उन्हें, तो शाबाशी दीजिए उन्हें।
मैं कह रहा हूँ, नहीं, मैं कह रहा हूँ मैंने उस प्लान को बनाया, मैंने जमीनों को अधिकृत किया, बाद में मेरी सरकार चली जाने के बाद इन्होंने काम किया और इन्होंने एक, नहीं, एक काम किया अधूरा।
इन्होंने काम किया, काम किया ना,
और मैंने आग, लखनऊ से आगरा मैंने समय अवधि में जो एक्सप्रेस बनाया है उसका भी उदाहरण है, चाहे और भी विकास कार्य हो।
ठीक है, आप मुद्दे सुन रहे हैं, बीजेपी के मुद्दे सुन रहे हैं, कांग्रेस के मुद्दे सुन रहे हैं, इनके पास है भी बिल्कुल मुद्दे, आप मत कराइए, उनके लिए जिलाध्यक्ष साहब बैठे हुए हैं। आप ये बताइए कि मुद्दे आप समझ रहे हैं, बीजेपी कितने हाई लेवल मुद्दों पर खेल रही है, समाजवादी पार्टी के पास कितने हाई लेवल मुद्दे हैं, सड़कों की बात हो रही है, हाई फ्लाईओवर्स की बात हो रही है, बड़े बड़े हाईवेज की बात हो रही है, जेवर एयरपोर्ट तक की बात हो रही है, आपकी बात नहीं हो रही, किस मुद्दे पर लड़ेंगे आप?
आज Uttar Pradesh की जनता गुजरात मॉडल को और दिल्ली, दिल्ली मॉडल को फेल करने जा रही है, ये आप निश्चित रूप से मान लें, क्योंकि गुजरात मॉडल वो है छह ग्राम चरस पर, छह ग्राम चरस पर एक महीना जेल में रखा जाता है, इसके बाद फांसा जाता है। लेकिन आज हिंदुस्तान में जो तस्करी का अड्डा गुजरात बन गया है, आपके इसमें चरस, जो तमाम चीजों का, जिसे विभिन्न स्टेटों में भेज के हमारी युवाओं को बर्बाद किया जा रहा है, ये बहुत बड़ा इशू है, बहुत बड़ा इशू।
ठीक है, उस इशू पे किसी और दिन चर्चा कर लेंगे। अभी आप प्रदेश के लिए बताइए, कांग्रेस कहाँ लड़ पाएगी? इनके पास मुद्दे देखिए, हाई लेवल के मुद्दे।
कहां पर लड़ेगी? आप देखें, मैंने आज से 32 साल पहले इसी हिंदुस्तान की सरजमीन पर जिन इशूज को आप उठा रहे हैं, मैंने देखा है जब हिंदुस्तान में 35 करोड़ की आबादी थी उन्नीस सौ सैंतालीस में, आज 135 करोड़ की आबादी है। आज से 72 साल पहले भारत अन्न में इतना पीछा था कि हम लाल गेहूं खाते थे, आज हमारे अन्न गेहूं की क्या हालत है आप जानते हैं।
सैतालीस का देखकर आज वोट देगी आपको जनता,
आप रुकें, आज Uttar Pradesh की जनता ये जानती है कि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आजाद हुआ था, मेरे अंदर, देशवासियों के अंदर एक ललक थी कि मैं अपने यहाँ इंजीनियर बनाऊंगा, डॉक्टर बनाऊंगा। आज Uttar Pradesh के ज्यादातर घरों में इंजीनियर और डॉक्टर पैदा हो चुके हैं। आज लोगों ने किसकी देन है?
आपकी सरकार की देन है।
मेरी नीतियों की देन है, जिसके ऊपर ये तमाम डिबेट की जा रही है।
चलिए ठीक है, तो जितने भी इंजीनियर डॉक्टर हैं वो सब कांग्रेस सरकार की देन है। बिल्कुल यहां से शुरू कर रहा हूं, नाम बताइएगा फिर सवाल।
मेरा नाम चंद्र प्रकाश है। जी, सारी पार्टियों के प्रवक्ता बैठे हुए हैं, समाजवादी के मान लीजिए, आम आदमी पार्टी के मान लीजिए, बीजेपी के मान लीजिए, हमको पसंद मान लीजिए, ये सब लोग अपनी अपनी नीतियां बता रहे हैं, अपनी अपनी कामयाबी बता रहे हैं।
आपको कौन पसंद है?
इनसे ये पूछिएगा कि जिन्होंने ये कार्य करवाए हैं, माननीय अखिलेश जी ने करवाए या योगी जी ने करवाए, या मान लीजिए आम आदमी पार्टी में आ गए, इन लोगों ने करवाए, क्या केंद्र में सरकार किसकी थी? कांग्रेस की थी या नहीं थी? कांग्रेस की आप चर्चा ही नहीं कर रहे हैं, आप इनको आगे बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं, कांग्रेस की आप चर्चा ही नहीं कर रहे हैं। बिल्कुल कांग्रेस के पास कोई मुद्दा ही नहीं है,
कांग्रेस की चर्चा हो गई है, कांग्रेस की चर्चा हो गई। उन्होंने कहा कि आजादी के बाद से आज जो इंजीनियर डॉक्टर जो बन रहे हैं वो दरअसल उनकी देन है।
कांग्रेस कोई मुद्दा ही नहीं है। आम आदमी पार्टी
उनका सोच जो उन्होंने आजादी के समय सोचा था उसकी वजह से आज सब कुछ हो रहा है।
सत्तर साल के बाद मान लीजिए कांग्रेस ने सत्तर साल तक,
कहाँ है?
आईसीयू में।
कह रहे हैं कांग्रेस आईसीयू में।
इनको लग रहा है, इनको लग रहा है ना, इनको लग रहा। माननीय माननीय प्रियंका गांधी जी,
ठीक है,
हम ये कहना चाहते हैं भाई साहब, ये कहना चाहते हैं, नाम मेरा अनिल यादव है। समाजवादी पार्टी का जो भी इस जिले में है, चाहे थाना हो, चाहे तहसील हो, चाहे मुख्यालय हो, चाहे विकास भवन हो, एक एक ईटा धरती पुत्र मुलायम सिंह के नाम का रखा हुआ पत्थर लगा हुआ है, है? और यहाँ
कांग्रेस ने किया, केंद्र में तो सरकार कांग्रेस की थी,
हमारी बात सुनिए, और आज भारतीय
इनकी भी सुन लीजिए,
केंद्र में
आईसीयू में लेटी हुई सरकार है।
आईसीयू में लेटे हुए हैं, इनकी क्या
क्या, क्या, मैं, मेरा नाम डॉक्टर राम प्रकाश कुशवाहा है। अभी बात केशव मौर्य जी की आई थी कि केशव मौर्य जी को माननीय मिश्रा जी ने कहा कि केशव मौर्य जी को बना करके उप मुख्यमंत्री बना
पूरा परिचय दे दीजिए, पीछे से बताया जा रहा है पूर्व विधायक है पूरे।
डॉक्टर राम प्रकाश कुशवाहा पूर्व विधायक, ठीक है ना।
ठीक है, ठीक है, हाँ
अभी मिश्रा जी ने कहा कि माननीय केशव मौर्य जी बना करके उप मुख्यमंत्री बहुत बड़ा सम्मान कुशवाहा समाज को दे दिया गया है। ये क्यों नहीं मिश्रा जी बताने का काम करते हैं? एक दिन की बात है कि वो माननीय मुख्यमंत्री जी कहीं बाहर चले गए तो उनकी कुर्सी पे वो बैठ गए, तो उस कुर्सी को धुलवाने का काम, बदलने का काम यही लोग करते हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ।
एक मिनट, एक मिनट, दूसरा दूसरा दूसरी युवाओं की बात थी। हमारे आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता ने कहा कि युवाओं की कोई बात नहीं कर रहा है, हमारा नेतृत्व युवा है। अगर युवाओं के लिए सबसे ज़्यादा काम किसी ने करने का काम किया है तो समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने किया। वो अगर बेरोजगारी भत्ता देने का काम युवाओं को देने का काम किया गया, रोजगार तो दिया गया, साथ में बेरोजगारी भत्ता भी देने का काम अखिलेश यादव ने किया।
अखिलेश यादव जी के द्वारा दिया गया है। एक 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 दस दस सेकंड का कमेंट रखिए, समय की कमी के कारण। हाँ,
मैं कमलेश चंद दिवाकर पूर्व विधायक हूँ और रसूलाबाद में प्रतिनिधित्व करने का काम वहाँ पर डिम्पल जी ने किया था। अपने शासनकाल में लगभग 200 करोड़ का काम कराया। आप भारतीय जनता पार्टी के प्रतिनिधि के रूप में यहाँ बैठे हैं, ये एक काम बता दें रसूलाबाद में कौन सा काम इन्होंने कराने का काम किया है। ये झूठे जो इनके बताए हुए हैं, जो इनके ऊपर सीनियर बताते हैं, वही रटे रटाए ये बताने का काम किया। हमने छः यहाँ पर मेट्रो बनाए, हमने सत्तर मेडिकल कॉलेज बनाए, इन्होंने एक भी काम नहीं किया है। ये अभी आपने एक और बात बोली थी 2017 में, ये क्यों हम लोग क्यों हार गए? ये जय श्री राम के नाम पर आए थे और 2022 में हम सीताराम के नाम पर आएंगे। यहाँ पर सीताराम के नाम से आएंगे, क्योंकि राम
बीस सेकंड का जवाब लेकर फिर वापस,
सीता सीता के सीता सीता के बगैर राम अधूरे हैं।
ठीक है, बीस सेकंड का जवाब लेकर वापस आता हूं। सवालों की झड़ी आप पर लग गई है, सवालों के जवाब दीजिएगा जरा।
देखिए, सबसे पहले अभी जो समाजवादी पार्टी के लोग कह रहे थे माननीय हमारे उप मुख्यमंत्री जी को लेके, केशव प्रसाद मौर्य जी को लेके, देखिए आप मुख्यमंत्री की बात कर रहे हैं, हमारी पार्टी में तो कार्यकर्ता प्रधानमंत्री बनता है। कल को
लेकिन वो कह रहे हैं कि फिर कुर्सियां भी आप ही धुलवाते हैं जब वो बैठ जाते हैं।
वो जाके उन्होंने देखा होगा, इस तरह की चीजें वो देखते हैं। आप केवल पूछिए, क्या अखिलेश जी के अलावा कोई दूसरा व्यक्ति मुख्यमंत्री Uttar Pradesh में हो सकता है इनकी पार्टी में? अगर कोई हो सकता है तो उसका नाम बता मैं। अगर
कोई और मुख्यमंत्री हो सकता है तो उसका नाम बताएं, ये कह रहे हैं। हाँ, आप क्या कह रहे हैं?
मैं ये कह रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी के लोगों से यही पूछ लीजिए, प्रदेश स्तर पर वर्तमान गवर्नमेंट के साथ एक जन कल्याणकारी योजना बता दीजिए। मैं तो एक अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी पूर्व मुख्यमंत्री के एक जन कल्याणकारी योजना लोहिया गांव का इनाम लेना चाहूंगा। मेरी विधानसभा में कम से कम सैंतीस गांव को लोहिया गांव कराया गया, जिसमें आवासों की व्यवस्था, रोडों की व्यवस्था, विकलांग, पानी टंकी, हर बत्तीस तरीके की व्यवस्थाएं दी गई। एक योजना बता दे, मैं मान जाऊंगा। मैं ये कहना चाहता हूं, जो आपने कहा कि अब कैसे जीतेंगे, उस समय एक इन्होंने ब्रांड बनाया, टिफिन बनाया, जिसमें केशव प्रसाद जी मौर्य, पाल समाज, ठाकुर समाज, ब्राह्मण समाज, और बीच में एक कुर्सी रख दी, जैसे आप रखे हैं कुर्सी, तो हर जात बिरादरी को बंटवारे में और उस कुर्सी पर कर दिया। हर लोग ये समझते रहे कि मेरी जात का बिरादरी का मुख्यमंत्री बन जाएगा। अब ये सब पोल खुल चुकी है। अब पुनः अखिलेश यादव को Uttar Pradesh की जनता पूर्ण रूप से मुख्यमंत्री बनाने का संकल्प ले चुकी है और बाईस में ये आपको दिखाई पड़ेगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल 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 बिल्कुल। एक सवाल आपसे, एक सवाल आपसे भी, रुकिए, रुक जाइए, रुक जाइए, थोड़ा रुक जाइए। वो आपने आपने जो सवाल किया है उसका जवाब मैं लूंगा, लेकिन उन्होंने भी एक सवाल दाग दिया था आप पर। वो सवाल कर रहे थे कि क्या समाजवादी पार्टी में अखिलेश यादव के अलावा कोई मुख्यमंत्री बन सकता है?
मेरी पार्टी अखिलेश यादव जी राष्ट्रीय नेतृत्व है, कहीं कोई सोचा नहीं उनके इतना बढ़िया कोई पार्टी में लीडर एक से एक हैं, लेकिन बड़े अच्छे से अच्छे लीडर, नहीं नहीं, उन्हीं को योग्य लीडर मानते हैं हम सभी लोग।
अच्छा लीडर नहीं है पूरी पार्टी में,
हम लोगों का सपना है कि आदरणीय अखिलेश यादव ही Uttar Pradesh के पुनः मुख्यमंत्री बने, तभी हम सबकी परेशानियों का, दिक्कतों का निराकरण हो पाएगा। समाजवादी पार्टी।
ठीक है, तो नेताजी ये कह रहे हैं कि सबसे योग्य जो है सिर्फ अखिलेश यादव ही हैं। हाँ ठीक है, बताइए।
हम सत्ता पक्ष से एक चीज पूछना चाहते हैं। हमारा नाम मोहम्मद रशीद आलम है, यहाँ इस विधानसभा का सबसे बड़े गांव का ग्राम पंचायत का निवासी हूँ। पाँच साल पूरे हो चुके हैं, हमारे गांव में अभी भारतीय जनता पार्टी ने विकास के नाम पे एक ईंट नहीं लगवाई है। ये विकास कर कहाँ रहे हैं ये नहीं पता। और उसी गांव, चूंकि वो मोमडन गांव है, मुस्लिम बाहुल क्षेत्र है, वहां कम से कम सैकड़ों की तादाद में मुकदमे लगवाने का काम किया।
आप कह रहे हैं सौतेला व्यवहार कर रहे हैं।
जी हाँ, वहां। और इन्होंने एक सवाल किया था, मैं कोई पार्टी की बात नहीं कर रहा हूं, कि छह मेट्रो इन्होंने चलवाए हैं भारतीय जनता पार्टी ने। हमारे देखते हुए, चूंकि मैं भी लखनऊ जाता आता हूं, लखनऊ का मेट्रो का जो काम हो रहा था वो तो हम ये देख रहे थे कि माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जो समाजवादी पार्टी के हैं उन्होंने ही काम कराया। और उसके बाद देखा हमने कि जो कानपुर का, चूंकि मैं कॉन्ट्रैक्टर हूं, ठेकेदारी करता हूं, हम ये जानते हैं कि किसी चीज का ठेका अगर आज कोई भी गवर्नमेंट में उठाया जा रहा हो तो का काम होते होते वो मतलब दो साल चार साल पांच, ये सारे काम हुए भारतीय जनता।
ठीक है, समय की ठीक है, आप दस सेकंड में बात रखिएगा। हाँ
जी, मेरा नाम राहुल यादव है। मैं उतनी देर से देख रहा हूँ रोड चौड़ीकरण, शिक्षा के विषय में किसी ने बात नहीं की, जिस तरह शिक्षा की धज्जियाँ उड़ाई गई।
बहुत बढ़िया। हाँ
मैं पूछना चाहता हूँ, स्कूल ये ओपन है, इसमें जो बच्चे पढ़ते हैं उनके घर वालों से जिस तरह की अवैध वसूली की जा रही है, उस पर क्या विचार है? मैं ये पूछना चाहता।
ऑनलाइन ऑनलाइन शिक्षा के नाम पर जिस तरीके से लोग कह रहे हैं कि जिस तरीके से वसूली की जा रही है, तो जो पैसा है उतना ही लिया जा रहा है, फीस उतनी ही ली जा रही है, लेकिन केवल काम पूरा करने के चक्कर में ऑनलाइन क्लासेस जो है कराई जा रही है। आप इसको कुछ कहना चाहते जी?
मेरा नाम मोहम्मद सालिद है, माइनॉरिटी विंग का जिला अध्यक्ष हूँ मैं आम आदमी पार्टी से। बीजेपी ने जो किया है, हिस्ट्री बहुत अच्छे से पढ़ी है, मुसोलिनी को पढ़ा है, हिटलर को पढ़ा है इन्होंने। नेपोलियन बोनापार्ट ने कहा था कि झूठ जब तक बोलो जब तक उसे सच न मान लिया जाए। इनके पास कोई डेटा नहीं होता है, केवल फर्जी पे बोलते हैं। इन्होंने बोला कि कोविड पे जीरो मृत्यु हुई है, कोई मृत्यु नहीं हुई। आप डेटा देख लीजिए कि आप खुद वहां पर थे कि कितना लोग खत्म हुए हैं, कितने लोग ज्यादा से ज्यादा झूठे डेटा, कोई इनके पास में कोई
कह रहे झूठे डेटा देते हैं, झूठे स्टैटिस्टिक्स देते हैं।
सर जी ये कह रहा हूँ मैं, कि केजरीवाल जी को जो जनता की बेसिक प्रॉब्लम्स हैं उनकी जितनी अच्छी समझ है उतनी अच्छी किसी लीडर को नहीं है।
बेसिक समझ है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। अब, अब एक एक कमेंट, कार्यक्रम, कार्यक्रम समापन की ओर है, एक एक कमेंट आखिरी आखिरी चलेगा। सवाल जो आपने सुने उसके जवाब दे दीजिएगा। इसके साथ साथ आपके पास Kanpur Dehat में जहां हम मौजूद है, रनिया विधानसभा, यहाँ के लोगों के लिए क्या कुछ है? अगर आप सत्ता में वापसी करते हैं तो क्या वो कुछ काम है जो आपको लगता है कि रह गए हैं, बचे कुचे हैं, जिन पर लेखा जोखा भी जरूरी है, आप वो काम करवाने वाले हैं?
देखिए, अभी बात हो रही थी, हमने रूरा के ओवरब्रिज के लिए कहा, रेलवे के ओवरब्रिज के लिए, तो समाजवादी पार्टी के जो पूर्व प्रत्याशी थे उन्होंने कहा कि उन्होंने प्रस्ताव किया था, भेजा था, क्या किया था। देखिए, हमने तो कलकत्ता से लेकर हावड़ा से दिल्ली तक जितने रेलवे क्रॉसिंग है सब में पुल पास करने का काम किया है। कोई भी क्रॉसिंग चले जाइए आप, आप कोई भी क्रॉसिंग चले जाइए, अगर उस पर पुल ना बन रहा हो।
वो कह रहे हैं कि सब बेच दिया।
देखिए, ये इनको यही दिखता है, इनकी यही संस्कृति है बेचना। हमारी पार्टी ने, हमारी पार्टी ने जो वादे किए थे, अयोध्या में राम मंदिर बनाने से, काशी में भगवान शंकर का भव्य मंदिर बनाने से लेकर वृंदावन के विकास तक जो भी वादे किए थे, हमने सारे वादों को पूरा करने का काम किया है। और गुंडे और माफिया।
साहब, समर्थकों से कह दीजिए थोड़ा सा शांति बना ले, थोड़ी शांति बना ले। हाँ
और एक चीज सुन लीजिए, अभी बात हो रही थी समाजवादी पार्टी की।
ठीक है, रुक जाइए, सवाल जवाब चल रहा है, उसको सुन भी लीजिए। हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है।
देखिए, बात हो रही थी भारत देश की जो ये कर रहे हैं, हमारी जब से सरकार आई है पूरी दुनिया में किसी की हिम्मत नहीं है जो हिंदुस्तान की तरफ आंख उठाकर देख ले। हमने अगर पूरी दुनिया को पूरी मुस्तैदी जवाब देने का काम किया है तो पूरे देश को कानून व्यवस्था की स्थिति सुदृढ़ करने का काम किया है। आज आप चले जाइए, आज हम ये नहीं कहते हैं कि त्योहारों पे आप घर से मत निकलिए, बम विस्फोट होंगे।
रनिया विधानसभा के लिए क्या है आपके? रनिया विधानसभा के लिए क्या है?
रनिया विधानसभा में हमारा मेडिकल कॉलेज बन रहा है, भविष्य में अच्छी से अच्छी चिकित्सा सुविधा इस विधानसभा के लोगों को और इस जिले के लोगों को मिलेगी।
ठीक है, आम आदमी पार्टी के साथी कह रहे थे कि आप झूठे आंकड़े दिखाते हैं।
मैंने, हमें तो नहीं लगता है ये हम आम आदमी पार्टी लगा कर केजरीवाल से नीचे तक हर कार्यकर्ता को न सुनने को और बोलने की बीमारी है। मैंने कहा कोविड एक महामारी है और उसमें मौतें हुई हैं, एक भी मौत दुखद है, जो भी मौतें हुई हैं वो दुखद है, किंतु चूंकि महामारी है इसलिए हमारी सरकार ने बहुत अच्छा,
ठीक है, रोजगार आपने दिया है, रोजगार का कोई आंकड़ा है? रोजगार कितना दिया है?
हमारी सरकार ने जित एक भी भर्ती हमारी सरकार की कोर्ट में नहीं फंसी होगी, एक भी भर्ती में।
रोजगार दिया है आपने, कितना रोजगार दिया है, कोई आंकड़ा है?
अरे भैया, छह लाख तो सरकारी भर्तियां हो चुकी हैं। उसके बाद
सरकारी भर्ती है, आप एक, आप एक ट्रांसपेरेंट प्रक्रिया बनाइए जिसके जरिए नाम दीजिए कि इनकी भर्ती इस विभाग में इस जगह पर हुई है।
देखिए, बता तो रहे हैं, हमने पुलिस में देखिए।
ठीक है, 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 रुकिए, रुकिए, ठीक है, ठीक है, रुकिए, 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 काम चल रहा है, प्रोग्राम चल रहा है, प्रोग्राम चल रहा है, प्रोग्राम चल रहा है, रुक जाओ, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, चिल्लाइए मत। हाँ ठीक है, बात बताइए।
देखिए, हमने अगर बयालीस हजार पुलिस की पहले भर्ती की, उसके बाद सत्ताईस हजार पुनः भर्ती करने का काम किया। हमने दस हजार इंटर कॉलेज में माध्यमिक शिक्षकों को भर्ती करने का काम किया। हमने पूरे प्रदेश में छह लाख सरकारी भर्तियां पूरी करने का काम किया। एक भी मेरी हमारी सरकार की भर्ती कोर्ट में नहीं फंसी होगी।
रनिया विधानसभा के लिए आम आदमी के पास क्या कुछ है? एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए। देखिए, मैंने यहां से शुरू किया, जो जो जिन जिन लोगों ने जो जो बात कही मैंने उनकी बातों को सुना। आप पीछे से शोर मत मचाइए, उससे कोई किसी की आवाज नहीं सुन पा रहा है। जी
मैं बलवान सिंह बोल रहा हूँ। मैं आपसे ये निम-, ये मिश्रा जी से ये पूछना चाहता हूँ कि वोट लेने के लिए हर पार्टी के मुखौटे तो खड़े कर देते कुशवाहा समाज कहीं, और राष्ट्रपति बनाते हैं कमल समाज को, लेकिन जब, अ, साउथ में जाते हैं दक्षिण भारत में तो मंदिर में नहीं घुसने देते। ये बीजेपी की नीति है।
ठीक है, ठीक है, ये सवाल है। हाँ
सर एक मिनट, और एमएसपी पे मिश्रा जी से पूछना चाहता हूँ, एमएसपी किसानों का इस समय धान 1100-1200 बेच रहे हैं व्यापारियों को, लेकिन जिन लोगों ने लिया जा रहा है, जैसे मेरे मैथा में जो एमएसआई वो है, तो वो पता है 250 रुपए पर क्विंटल के हिसाब से पहले ले रहे हैं, लूट का माल।
ठीक है, आप क्या कहना चाहेंगे?
मंडी परिषद जो है अकबरपुर की, जो भी किसान धान लेके जाता उसमें लगा दिया जाता कि पैंसठ परसेंट आएगा तो लेंगे, और वही धान ले अब मिलों में बारह सौ तेरह सौ रुपए में लिया जा रहा है। और अधिकारी यहाँ के सारे बिके हुए हैं, जिले का जितना भी अफसर बिका हुआ।
अधिकारी सारे बिके हुए हैं,
केवल एक मिनट, हम ये कहना चाहते हैं, जो पहले आम जनमानस, किसान सब लोग ये सोचते थे कि हमारा बच्चा पढ़ेगा तो कलेक्टर बनेगा, ये सभी की सोच होती थी। लेकिन आज क्या है कि बैकडोर से आईएएस की और इनकी नियुक्तियों के लिए प्रावधान बना दिया गया है कि ये बैकडोर से ये अंदर करेंगे, आईएएस और पीसीएस एग्जाम नहीं होगा।
डोर सेंटर कर रहे हैं।
मैं कहना चाहता हूं कि कुलदीप सिंह, मैं यूथ विंग का जिला अध्यक्ष हूं।
नाम बताइएगा पहले।
मैं ये सत्ता वाले नेताजी से मैं बात करना चाहता हूं कि इनके जो सरकार की योजना बताकर एक एयरपोर्ट और बना रहे, उद्घाटन का क्या मतलब है?
ठीक है, कोई मतलब नहीं है, जनता आप पर आरोप लगा रही थी। आप बताइए, रनिया विधानसभा के लिए आम आदमी पार्टी अगर सत्ता में आती क्या कुछ कहना चाहेगी?
देखिए, अभी हमारे एक साथी को मैंने सुना था कि मंडी से किसानों से पैसा मांगा जाता है।
हाँ
एक डेटा मैं बताता हूं, आज से ढाई महीने दो महीने पहले मेरे पास पचपन किसानों की एक लिस्ट आई थी जिनका पैसा रिलीज नहीं हो रहा था। मैं व्यक्तिगत जिलाधिकारी महोदय के पास गया, उनको मैंने लिस्ट दी और आधे घंटे के अंदर सारे किसानों का पैसा पहुंचने लगा। ये आम आदमी पार्टी की ताकत है, पहली बात। दूसरी बात, रोजगार को लेकर के साढ़े छह लाख नौकरियों की इन्होंने बात करी, जबकि योगी जी ने डेढ़ लाख नौकरियों की बात, चार लाख नौकरियों की प्रतिवर्ष कही थी, वो सब धराशायी है। रही बात अकबरपुर रनिया की, तो यहाँ पर हमारे विवेश यादव हैं, वो पार्टी का काम कर रहे हैं, मजबूती से जनता को जोड़ रहे हैं और हम अकबरपुर रनिया विधानसभा में शिक्षा, शिक्षा, स्वास्थ्य, सेहत, सुरक्षा को लेकर जनता को मजबूती प्रदान करेंगे। हमारा एजेंडा ये है।
ठीक है, जिलाध्यक्ष साहब, इन्होंने अपने अपने एजेंडे बता दिए। आप ये बताइए, समाजवादी पार्टी के पास रनिया विधानसभा के लिए पिटारे में क्या कुछ है?
सबसे पहला पिटारा हमारा है जो भ्रष्टाचार है, जो आज जनता चिल्ला रही है कि मैं अपना धान नहीं दे पा रहा हूँ। बिचौली दो सौ रुपये लेकर उसका धान खरीदा जा रहा है और इनके धान में मास्टर दिखाकर इनके धान को वापस किया जा रहा है। तो ये जो भ्रष्ट अधिकारी हैं, इन भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई भी होगी और किसानों की आवाज़ को बुलंद किया जाएगा, किसानों की समस्याओं का निदान करेंगे। सबसे पहला काम ये। दूसरा काम और है, इस इस जनपद में स्टेडियम नहीं है। सबसे पहले युवाओं के लिए एक, एक बड़ा स्टेडियम बनवाने का काम समाजवादी पार्टी करेगी।
ये बड़ी घोषणा है, इसको ध्यान से सुनिएगा। हाँ बताइए।
ये मैं करूंगा। जहां तक और भी जो समस्याएं हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा, चिकित्सा, सारी व्यवस्थाओं में समाजवादी पार्टी पहले भी काम कर रही है, आगे भी काम करेगी और समाजवादी पार्टी किसान, नौजवान, मजदूर के लिए खरे उतरने का काम करेगी, ये ऐसा मुझे विश्वास है। और इसी वजह से आज समाजवादी पार्टी चारों विधानसभाओं में, जनपद की चारों विधानसभाओं में समाजवादी पार्टी की ही आवाज है। भाजपा का तो नामो निशान मिटने वाला है।
ठीक है, भाजपा का नामो निशान मिटने वाला है। Uttar Pradesh में समाजवादी पार्टी को कितनी सीटें आने वाली हैं?
Uttar Pradesh में समाजवादी पार्टी को 300 सीटें आने वाली हैं। माननीय अखिलेश यादव जी लोकप्रिय नेता हैं, जन जन के हृदय में वास कर रहे हैं। जनता की आवाज है कि हमें अखिलेश जी का ही नेतृत्व चाहिए Uttar Pradesh.
रनिया विधानसभा समेत जो चार विधानसभाएं हैं, अगर उनकी बात करूं तो कितना विश्वास है आपको कि आप ही आने वाले हैं?
चारों विधानसभाओं में समाजवादी पार्टी का परचम लहराने वाला है।
ठीक है, आपका परचम लहराने वाला है। कांग्रेस से बात करेंगे, कांग्रेस ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पास रनिया विधानसभा के लिए आखिर क्या कुछ है। पीछे से तंज भी मार दिया जिलाध्यक्ष साहब ने आपके लिए। ठीक है,
Kanpur Dehat में कांग्रेस अमराहट कैनाल पंप, जानवर को लेके जिसकी महती आवश्यकता है। Kanpur Dehat का 70% लोग कृषक है, जिसके ऊपर कोई काम नहीं किया गया है। नवासी के बाद सारे चरण उसके रुके हुए हैं। वन थर्ड Kanpur Dehat की वन थर्ड आबादी जो किसानों की है वो उससे सिंचाई से लाभान्वित हो सकती है, जो नहीं किया जा रहा है। दूसरी चीज जो Kanpur Dehat की मूल समस्या है, जो बहुत बड़ी समस्या है, तमाम किसानों की जमीन हमारे यहाँ अधिग्रहण की गई है, जिनका आज तक पुनर्वास नहीं किया गया है। सरकार जमीन लेती है, लेकिन टोल प्लाजा उदाहरण है जिसको आम लोग भुगत रहे हैं। 700 हिंदुस्तान का सबसे महंगा टोल प्लाजा है Kanpur Dehat. उसके लिए क्या किया जा रहा है, क्या किया जा रहा है, उसके लिए कौन कर रहा है, उसके लिए हम काम करने जा रहे हैं, हम काम करने जा रहे हैं।
आप काम करने जा रहे हैं। आपने जैसे ही इन्होंने ये बात कही, आपने कहा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, फिर जैसे उन्होंने कहा कि हम करने जा रहे हैं, आपने कहा कहाँ भैया,
हाँ भैया, यही तो आईसीयू में।
आईसीयू में है, आईसीयू में आपको भेज देते हैं बार बार।
हाँ, आईसीयू में।
जिसको लोग आईसीयू में बोलते हैं, जिसको लोग आईसीयू में बोलते हैं, पांच साल में पांच साल में उस उसी आईसीओ ने उसी आईसीओ ने उसी के इश्यूज पर सारे विभिन्न राजनीतिक दल अपनी अपनी रोटी सेक के लोगों को लड़ा के जात धर्म मजहब के नाम पर वोट पाना चाहते हैं। कांग्रेस ने आज तक जात धर्म मजहब की बात नहीं की। अगर जात धर्म की मजहब की बात करती होती तो आज जो आप मुझे आईसीयू में बोल रहे हैं ये शायद ना
मैंने नहीं बोला, मैंने नहीं बोला नेताजी।
ये ना आप बोल पाते। चूंकि आज एक राजनीतिक, चूंकि भारत का निर्माण में हमारी महती योगदान है, भारत की आजादी में मेरा महती योगदान है। आज जो भी विकास की किरणें चल रही, नीतियां चल रही, व्यवस्थाएं चल रही हैं, मेरे ही आइडियोलॉजी पर चल रही है। लेकिन भारत।
आपकी आइडियोलॉजी पर चल रही है जो कुछ भी हो रहा है, दरअसल आप कुछ भी मत सोचिए, सब कुछ हो रहा है कांग्रेस की आइडियोलॉजी पर ही हो रहा है। अब कार्यक्रम जो है वो समापन की तरफ बढ़ चुका है, अब कार्यक्रम को समाप्त करने का समय है। एक कमेंट जल्दी, दस सेकंड में बोलना
मेरा नाम बाबू सिंह कुशवाहा है। मैं साढ़े तीन परसेंट के लोगों से पूछना चाहता हूं कि आपने पूर्ण बहुमत में सरकार बनाई थी तो साढ़े चौदह परसेंट कुशवाहा समाज का समर्थन था। इस बार साढ़े चौदह परसेंट Uttar Pradesh का कुशवाहा समाज माननीय अखिलेश यादव जी के साथ में जाकर के।
है। बीजेपी के साथ क्या कह रहा है, नाम बताइएगा फिर बताइएगा क्या कह रहा है।
मैं संजय चौहान, ग्राम जरारी, चौबेपुर जरारी से प्रधान हूँ और मैं पहली बार बीजेपी के साथ रहा था। अब की बीजेपी की झूठ नीतियों को छोड़ करके अब माननीय अखिलेश यादव जी के साथ हूँ। अभी काल 25 तारीख की रैली लखनऊ में हुई है। हमारे जनवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर संजय चौहान ने मुख्य अतिथि के रूप में बुला करके राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को कम से कम एक लाख की भीड़ चौहान समाज की, लोनिया चौहान समाज, एक लाख की भीड़ पहली बार लखनऊ में इकट्ठा हुआ है, जो पंचानवे परसेंट बीजेपी का साथ दिया रही। अब की वही चौहान पंचानवे परसेंट समाजवादी पार्टी।
कुशवाहा समाज, कुशवाहा समाज इस बार आपके साथ नहीं है। वो कह रहे हैं कि कुशवाहा समाज जो है अब समाजवादी पार्टी को वोट देगा। वो कह रहे हैं कि लोनिया चौहान जो समाज है वो भी इस बार समाजवादी पार्टी को वोट देगा। इस बार ये दोनों समाज आपके साथ नहीं है।
देखिए, इस तरह की बातें करने की जरूरत समाजवादी पार्टी को है। भारतीय जनता पार्टी के साथ Uttar Pradesh का समस्त जनमानस है। भारतीय जनता पार्टी
वो कह रहे हैं कि दूसरी जात की जरूरत नहीं है अब आपको।
भारत नहीं, नहीं, भारतीय जनता पार्टी जात पात की बात नहीं करती है। भारतीय जनता पार्टी समस्त भारत के एक,
लोग कहते हैं कि दो तरह की राजनीति होती है, या तो जातीय राजनीति होती है या फिर धार्मिक राजनीति होती है।
आप जवाब किसी भी चीज का जवाब तो होने दीजिए। भारतीय जनता पार्टी Uttar Pradesh की पूरे 23 करोड़ जनता की बात करती है। हमने जब एक एक गांव में सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ आवास देने का काम किया होगा तो जात नहीं देखी होगी, तो हमने जात नहीं देखी होगी। हमने जब उज्ज्वला में माता बहनों को सिलेंडर देने का काम किया होगा तो
यहाँ पर आम आदमी पार्टी के, आम आदमी पार्टी के एक नेता थे, वो कह रहे थे कि आप धर्म देखकर भी काम कर देते हैं। हाँ।
हमने जब किसान सम्मान निधि देने का काम किया होगा तो कोई जात नहीं देखी होगी।
ठीक है, कोई जात नहीं देखी, बिना जात देखे सर्व समाज के लिए काम किया होगा।
भारतीय जनता पार्टी
समय की कमी के कारण कार्यक्रम को यही रोकने का वक्त है, लेकिन अगर आप कह रहे हैं तो सुन लेते हैं। बताइए,
भारतीय जनता पार्टी समस्त Uttar Pradesh की तेईस करोड़ जनता के लिए माननीय योगी जी के नेतृत्व में काम कर रही है और निश्चित साढ़े तीन सौ सीटें जीतकर भारतीय जनता पार्टी Uttar Pradesh.
क्योंकि आप सत्ता में हैं, आपसे ही शुरू और आप पर ही खत्म करने।
ये बेच क्यों रहे हैं? देश की संपदा को बेच क्यों रहे हैं? नौकरियाँ युवाओं को कहाँ से देंगे?
ठीक है, मुद्दे तमाम हैं, मुद्दे तमाम हैं, लेकिन समय कम है। मुद्दे तमाम हैं लेकिन समय कम है। कार्यक्रम को यहीं पर हमें समाप्त करना होगा। जिलाध्यक्ष साहब का एक 10 सेकंड का जो वो खत्म करते करते कहना चाहते हो वो कह दीजिए।
देखिए, जनता ने मन बना लिया है, पूरे प्रदेश की जनता ने, नौजवान किसान सारे ने मन बना लिया है। अब ये अपने मन को प्रसन्न कर रहे हैं बातों से, बातों से।
ठीक है, प्रसन्न कर रहे हैं बातों से।
आने वाला समय अखिलेश यादव जी का है। ये नजर चूंकि किसानों के बेटे हैं, किसान के बेटे हैं, किसान की राह पर चलते हैं। आज किसान नौजवान परेशान है और उन्हीं की ओर देख रहा है कि उत्तर।
आप कह रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में एक बार फिर बीजेपी की सरकार बनने वाली है और समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष साहब का कहना है कि अखिलेश यादव की सरकार बनने वाली है। आम आदमी पार्टी के नेता का कहना है कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने वाली है। मुद्दे तमाम हैं, मुद्दे हजारों हैं, लेकिन आखिर क्या कुछ बदलाव आने वाला है इस पर लगातार बातचीत करते रहेंगे। हमारी यात्रा जो है वो इसी तरह से जारी रहेगी, इसी तरीके से चलती रहेगी, लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर किस तरीके से क्या कुछ बदलाव आने वाले हैं, क्या कुछ बदलाव होने वाले हैं। हम इसी तरीके से जगह-जगह जाकर आपके लिए प्रोग्राम लाते रहेंगे और ये जानने की कोशिश करते रहेंगे कि आखिर क्या कुछ होने वाला है। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।